बिहार में इन दिनों नगर परिष्ट चुनाख की चर्चा हो रही है प्रतियाश्रियों ने मैदान में उतर कर काम करना शुरू कर दिया है वही जमूई जिले के नगर परिष्ट जमूई के वाद नमर 16 से वाद पार्षद प्रतियाश्रि हैं देवेंदर कुमार हमारे समवाद्दाता से बाचीत में देविंद्र कुमार नहीं कहा है कि वाट नमर 16 में जो की विकास का कारिया होना चाहिए था वो अब तक नहीं हुआ है आईए देखें इसके एक पूरी रिपोर्ट देविंद्र कुमार ने कहा है कि इस बार के नगर निकाय चुनाव में जमूई नगर परिशत के वाइट नमर 16 से वाइट पाश्षत का प्रतियाश्य हूँ अगर इस बार जनता को मुझे प्रतिनिधित्व करने का जो मौका देगी तो मैं अपने शेत्र में सरकार द्वारा सारी योजनाओं को धरातल पर उतारूँगा शेत्र में भय और ब्रहस्टाचार मुक्त व्यवस्था कायम होगा शेत्र में जल जमाव की समस्या को दूर करूँगा देविंद्र कुमार ने अपने शेत्र की जनता से अपील की है कि इस बार 2022 के नगर निकाय चुनाव में मुझे वार्ड नमर 16 से वार्ड पार्शत के लिए समर्था दीजिए मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि कभी निराष्ट नहीं करूँगा और वार्ड नमर 16 का बहतर विकास करूँगा देविंद्र कुमार का चुनाव चिन टेम्पू छाप है जो क्रम स्रंक्या सोन्यतीन है उन्होंने क्या कुछ कहा आईए देखे नमस्कार आप देख रहे हैं आदर सभादर टीवी और मैं हूँ आलोक राज बिहार में इन दिनों चुनावी महोल है क्योंकि नगर निकाय का चुनाव होना है यहाँ पर दो चलने में चुनाव होंगे पहला चलन 10 सक्टूवर को है दूसरा चलन का जो वोटिंग है वो भी सक्टूवर को है आज मैं जमूई जीले के जमूई नगर परिशत छेत्र के वाड संख्या सोले में आया हूँ यहाँ से वाड पारसत के प्रतियासी है देवेंद्र कुमार यादव जी आज हम इनके पास आए हैं और इनसे जानने का प्रियास करेंगे कि आखिर क्या वज़ा है जो यह वाड पारसत का चुनाव लड़ रहे हैं और इस छेत्र की जनता अगर इनको अपना बहुमूल भोड दे के वाड पारसत में चुनाव जिताती है तो यह अपने छेत्र में किस तरीके का विकास का काम करेंगे देवेंद्री जी सबसे पहले आपका आदर्स वाज़े टीवी में बहुत-बहुत स्वाज़ा थी आपको भी मेरे तरफ से धन्यवाद जो हमारे दर्वाजे पर आप लोग आए इसके लिए आपको अपने वाज़ से वाज़ पार्शत के परतियासी है क्यों क्या ऐसा कारण है जो आप वाज़ पार्शत के परतियासी बने हैं और चुनाव दर्ड़ने का मुख कारण क्या है मुख कारण है कि नली गली जो भी काज हमारे पिता जी के दौरा गया था उसके बाद आधा अधूरा काम जो है हुआ है डंक से काम ने हुआ है हम चाहते हैं कि पिता जी का सपना जो अधूरा रागिया है वो हम पूरा करेंगे अगर इस छेत्र की जनता आपके उपर विजवास करके आपको अपना बहुमूल भोट देखे वाड़ पारसद में चुनाव जिताती है तो आप क्या-क्या विकास का काम करेंगे अपने पंचायत में या अपने वाड़ में नली हो गली हो अवास हो जितने तरह का जो है हमारे तरफ से प्रियास होगा गरीब गुरुवा को अपने पहुचाने का प्रात्मिक्ता क्या रहेगा सबसे पहले सबसे पहले नली का समस्या है ग्यली का समस्या है आवाज का समस्या है सीख्षा का समस्या है यही सब काम किया जाएगा हमारे चैनल के माद्य हम से अपने हमारे जडचको को यह अपने छेत्र के जंता से क्या अफिल करना चाहेंगे हमको इस बार एक मोगए जंता से हम मांगते हैं कि हम पर गॉल करने की जो फिर माधूरा दुरा हि हिना ज्य टेम्पू छाप है ग्रम संक्यां तीन जी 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 जी